प्रभु यीशु मसीह के नाम से आप सबको जय मसीह की। मेरे प्रियो, एक prophet है जो अपने आप को prophet कहते हैं, सेल्फ प्रोक्लेम्ड prophet, यानी अपने आप को भविष्यवक्ता कहते हैं। 25 दिसंबर के दिन में उन्होंने कुछ Actors को बुलाए, हीरो लोगों को भी बुलाया, गुंडे लोगों को भी बुलाया, और अपने church में बुला के कुछ नहीं किया, केवल डांस किया, इंजॉय किया। तो क्या bible के हिसाब से पॉलिटिशियंस को, मंत्री लोगों को या फिर Actors लोगों को आ, अपने church में बुलाना क्या सही है? वेल, उससे पहले पहले ये वीडियो देखिए कि इन्होंने कुछ शब्द ऐसे गलत इस्तेमाल किए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा bible के हिसाब से गलत है।
छुप के फिल्म देखते थे मौसी से। <laughs> हालेलुया। जोर से तारीफ करो। मैं कह रहा एक डायलॉग बोल दो आप अपनी फिल्म का,
देखिए, परमेश्वर यीशु ने church की स्थापना की है, क्यों की है? ताकि प्रभु का काम हो सके। प्रभु का काम क्या है? अन्य जातियों को प्रचार और विश्वासियों को क्या शिक्षा, खरी शिक्षा देने के लिए प्रभु यीशु ने church की स्थापना की है। अन्य जातियों को प्रचार, जो प्रभु को नहीं जानते, और विश्वासियों को खरी शिक्षा देने के लिए। लेकिन यहाँ पर फिल्म Actors को बुला के एक डायलॉग बोल दो अपने फिल्म का, ये बोला जा रहा है, जो कि बहुत गलत है।
एक डायलॉग बोल दो आप अपनी फिल्म का। जोर से ताड़ी बजाएंगे। शाह फोटो ले, फोटो ले, शाबाश। सब लोग आ जाएं माला में। हाँ हाँ बेटे, सा, सारे एक्टर माला में आ जाएं, शाबाश। हाँ हाँ फोटो ले बेटे, सामने के लिए, सामने के लिए, या सामने देख, सामने देखेंगे। राखी, राखी सामने देखेंगे, राजपाल जी सामने देखेंगे, सब सामने देखेंगे, शाबाश।
वेल, तो बजिंदर सिंह जी ने अपने Actors के लिए इतना बड़ा माला बनवाया है। वेल, मुझे इससे भी आपत्ति है। वेल, बजिंदर सिंह जी, बेहतर ये होता कि आप वैसे पास्टरों को, वैसे प्रचारकों को और वैसे पास्टरों को सम्मानित करते, उनके लिए इतना बड़ा बड़ा माला लेके आके उनको सम्मानित करते जो प्रभु के लिए दुख उठा रहे हैं, प्रचार के लिए दुख उठा रहे हैं। वेल, आप लोगों ने आ, देखा होगा कि आ, पूरा एक वीडियो बहुत वायरल हुआ था। आ, एक भाई, शायद वो उड़ीसा के हैं, उन्हें ज्योति बोल के कोई एक पॉलिटिशियन है, वो थप्पड़ मार रही थी और वो भाई बेचारा, उन्होंने दूसरा गाल भी ऐसे करके दे दिया था।
मार सकती हूँ बिल्कुल, ये मत समझना पुलिस खड़े, तुम जबान लड़ाओगे ना सारे को ठोकूंगी यहाँ, समझ में आया? ज्यादा अगर उदमता दिखाया ना, अगर सेक्टर में आके तो यही गाड़ के रख दूंगी, बता देती हूँ।
वैसे लोगों को सम्मानित करना चाहिए आपको बुला के church के अंदर, ऐसे Actors को नहीं जो लोगों को गलत शिक्षा सिखाते हैं अपने फिल्मों के द्वारा। वेल, और मैं जानता हूँ बजिंदर सिंह जी ने क्यों Actors को बुलाया है, इसके पीछे उनका वो उनका मकसद है, वो ये है कि अगर वो वैसे प्रचारकों को, वैसे पास्टरों को बुलाते अपने church में जो प्रभु के लिए दुख उठा रहे हैं, अगर वैसे पास्टर को बुलाएंगे तो कौन आएगा इनके church में? कोई नहीं आएगा ना, मतलब देखने नहीं आएगा, भीड़ और नहीं आएगी, और भीड़ और नहीं आएगी तो क्या होगा, दसमांश और भेंट नहीं आएगा। तो इसीलिए Actors को बुला के ऐसा सम्मानित कर रहे हैं जैसे कि बहुत महान काम कर दिया उन्होंने।
और क्यों? क्योंकि लोग अट्रैक्ट हो, लोग आए देखने, हाँ Actors को, rajpal yadav को देखने आए, prem chopra को देखने आए। और Actors का क्या अपना मतलब है इसके पीछे आने का, मतलब यहाँ पर आने का? देखो, Actors लोगों का काम ही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उन्हें जाने। जितना ज़्यादा लोग उन्हें जानेंगे उनके लिए फ़ायदा उतना ही होता है। तो वो अपने अपने खुद के प्रमोशन के लिए Actors आते हैं ऐसे भीड़ों में। और बजिंदर सिंह के पास बहुत भीड़ है। इतने सारे लोग गलत शिक्षा में कहाँ जा रहे हैं आप खुद सोचो। ऐसे एक्टरों को बुलाया जा रहा है जो अपनी फिल्मों के द्वारा गलत शिक्षा बांटते हैं, लेकिन ऐसे पास्टर प्रचारक बेचारे जो प्रभु के लिए मार खा रहे, प्रभु के लिए दुख उठा रहे, खाने पीने को नहीं है, वैसे पास्टर को कोई मतलब ही नहीं है। कमाल करते हैं यार।
ये माला देख के जया जी का मुझे गाना याद आ गया। मुझे नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने, तुझे नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने, तुझे मैं, तुझे मैं नहीं। <laughs>
हालेलुया,
मुझे सच में समझ नहीं आ रहा है कि क्या ये सच में प्रभु का church है या फिर कोई क्लब घर। क्लब घरों में होता है ना, कोई भी जाके कुछ भी कर देता है, बिल्कुल वही सिस्टम है इनका। और यहाँ पर ये फिल्मी गाने गाए जा रहे हैं और यहाँ पर जो church का म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट है, विश्वासी लोग बजा रहे ढक टक ढक टक, वो बोल रहा है मुझे नौ लखा मंगा ले रे, फिल्मी गाना गा रहा है। और वहाँ पर church के विश्वासी लोग church के म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट से, जिस म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट से तुम प्रभु की महिमा कर रहे हो, उसी से अब तुम फिल्मी गाने बजा रहे हो, ढक टक ढक टक ढक टक
ओ सैया दीवाने, तुझे नौ लखा मंगा दे रे ओ सैया दीवाने, तुझे मैं, तुझे मैं।
हालेलुया।
ढक टक। और ऊपर से पास्टर बजिंदर सिंह बोलता है हालेलुया, प्रभु की महिमा हो। कमाल है।
हाथ बढ़ाएँ सब आप फिल्म एक्टर की ओर हाथ बढ़ाएँ। कितने लोग जानते हैं कि आपके हर व्यक्ति के अंदर परमेश्वर का आत्मा वास करता है? आपके अंदर भी, इन फिल्म एक्टरों के अंदर भी परमेश्वर का आत्मा वास करता है।
पर bible ऐसा नहीं सिखाती। bible सिखाती है केवल विश्वासियों के अंदर परमेश्वर का आत्मा वास करता है। और अगर आपको विश्वास नहीं तो रोमियो आठ नवा वचन पढ़िए। रोमियो आठ नवा वचन ध्यान से सुनिए। परंतु जबकि परमेश्वर का आत्मा तुम में बसा है, यानी जो विश्वास करता है प्रभु यीशु में, परंतु जबकि परमेश्वर का आत्मा तुम में बसा है तो तुम शारीरिक दशा में नहीं परंतु आत्मिक दशा में हो। अभी ध्यान से सुनिए, यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं तो वह उसका जन नहीं, यानी मसीह का जन नहीं, परमेश्वर का जन नहीं। यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं, जब तक आप प्रभु यीशु मसीह में विश्वास नहीं करोगे तब तक आपके अंदर पवित्र आत्मा नहीं आएगा। और जब तक आपके अंदर पवित्र आत्मा नहीं है तब तक आप मसीह के नहीं हो। तो हर व्यक्ति के अंदर मसीह का आत्मा नहीं रहता है। अगर ऐसा होता आज दुनिया में रेप, मर्डर, हत्या ये सब नहीं होता, क्योंकि सबके अंदर परमेश्वर का आत्मा है। और सबके अंदर अगर परमेश्वर का आत्मा है तो फिर यीशु मसीह पे विश्वास करने की जरूरत नहीं है, तुम्हारे अंदर तो पहले परमेश्वर का आत्मा है। तो ये बहुत ही गलत शिक्षा है जो यहाँ पर बजिंदर सिंह बोल रहा है। पता नहीं ये prophet कैसे बोलता है अपने आप को।
प्रभु यीशु मसीह उद्धारकर्ता को जब तीन ज्योतिष मिलने के लिए गए थे तो वो छोटा बच्चा था, उसको पता नहीं था, लेकिन उस समय में उनको कहा कि हम उनको एड्रेस नहीं मालूम था, वो पूछ रहे थे एड्रेस क्या है। उन्होंने कहा एक तारा, एक स्टार तुम्हें मिलेगा और जहां पर वो स्टार चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, और जहां पर वो तारा रुक जाएगा तुम समझ जाना वहां पर एक बालक पैदा होगा, उसका नाम यीशु होगा और वो लोगों का उद्धार करेगा। और आज कह रहा है कि ये फिल्मी स्टार सारे यहां पर आकर रुक गए हैं। हालेलुया। ये वो स्टार है, सुनो, इनके अंदर परमेश्वर का आत्मा वास करता है। ये बात याद रखना, ये याद रखना, ये फिल्मी नहीं है।
तो यहाँ पर prophet जी बोल रहे हैं कि यीशु मसीह के समय में किस रीति से जो ज्योतिषी आए थे वो तारे को देखते देखते यानी तारे को फॉलो करते हुए आए थे, और जहाँ पर वो तारा रुका वहीं पर यीशु मसीह का जन्म हो गया। तो ये कौन है ये लोग? ये लोग भी फिल्मी स्टार्स हैं। <laughs> तो तुम लोग भी अगर इन्हें फॉलो करोगे, इनके पीछे चलोगे यानी स्टार्स के पीछे, तो यीशु मसीह जन्मेगा। इतना शैतानी शिक्षा है ये, बाप रे। आप लोगों को ये सुनने में ये बात नहीं लग, नहीं लग रहा होगा, लेकिन ये लोगों को कभी आप देखना, इनके फिल्मों को, एक्टर, ये Actors को, ये इन स्टार्स को कभी देखना। अब इनकी जो फिल्में होती हैं वो कैसी होती हैं, लड़का लड़की मिला बस, फिर उनके बीच में व्यभिचार। हम्म? और फिल्मों में ऐसा दिखाया जाता है कि अगर शादी से पहले तुम वर्जिन हो, किसी लड़की के साथ तुम्हारा कोई संबंध नहीं है, तो तुम ना एक खराब व्यक्ति हो, यानी तुम में कुछ कमी है, तुम्हारे अंदर कुछ कमी है, ऐसा दिखाया जाता है फिल्मों के अंदर। और ये लोगों को, लोगों को ये सिखा रहे हैं और ऐसे लोगों को सम्मान दे रहे हैं, मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं, सच में। मैं अपने दिल से, दिल से बता रहा हूँ, ऐसे लोगों को सम्मान नहीं देना चाहिए। सम्मान उन पास्टर को दो यार जो यीशु मसीह के लिए इतना दुख भोगते हैं, मार खाते हैं, पिटाई खाते हैं, कई लोग तो मर भी गए बेचारे, पास्टर प्रचारक।
इनके अंदर भी परमेश्वर का आत्मा वास करता है। ये भी परमेश्वर से प्यार करते हैं तभी यहाँ पर आए हैं। सबकी आस्था है अलग-अलग जगह पर, लेकिन इन्हें विश्वास है आज कि यहाँ से खाली हाथ नहीं जा रहे हैं। हाथ बढ़ाएं, शाबाश।
सबकी आस्था है अलग-अलग, लेकिन फिर भी आज यहाँ पर आए हैं क्योंकि प्रभु से प्रेम करते हैं। ऐसे तो मेरे भाई मुस्लिम लोग भी यीशु मसीह आएगा बोल के मानते हैं, बुद्धिस्ट लोग भी यीशु मसीह को प्रेम करते हैं। मेरे कितने ऐसे दोस्त हैं जो कहते हैं हाँ सब, सब ठीक है भाई, यीशु भी परमेश्वर है, तुम्हारा भी परमेश्वर है, हमारा भी परमेश्वर है, सबका परमेश्वर है, सबका परमेश्वर एक है। ऐसे तो बहुत लोग कहते हैं।
लेकिन क्या यही सत्य है? <laughs> नहीं ना, केवल यीशु ही सच्चा परमेश्वर है। तुम्हें ये सिखाना चाहिए। तुम बस आओ, डांस वांस करो और फिर यहाँ से निकल जाओ, मेरे को थोड़ा फेमस कर दो बजिंदर को, हाँ, और तुम भी थोड़ा इधर, तुमको भी सपोर्ट मिलेगा क्रिश्चियन लोगों का। sunil shetty जो है वो politics में घुस रहा है, क्योंकि उसका अभी फिल्म फिल्में वगैरह इतना नहीं चल रहा है, तो वो politics में घुस रहा है। sunil shetty भी आया था इनके यहाँ पे, और अभी उनको लोगों का सपोर्ट चाहिए sunil shetty का, तभी तो वोट मिलेगा ना। तो क्रिश्चियन लोगों का सपोर्ट लेने के लिए, वोट लेने के लिए अभी sunil shetty भी यहाँ इनके यहाँ पर आ गया। और rakhi sawant प्रभु में आई, फिर उसके बाद में प्रभु को छोड़ दिया, फिर मुस्लिम लड़के से शादी कर लिया, अभी उसको भी फिर से बुला के इधर लेके आ रहे हैं और बोल रहे हैं कि राखी प्रभु को विश्वास करती है। क्या यही सच्चा विश्वास है या फिर खाली दिखावटी विश्वास है? जितने बार इन सर्दियों में, हफ्ते में, एक हफ्ते में आप लोग नहाते नहीं हो ना, इतने बार तो ये शादी कर चुकी है। <laughs> एक शादी करेगी उसको छोड़ देगी, फिर दूसरा शादी करेगी उसको छोड़ देगी। और ऐसे व्यभिचारी स्त्री को बुला के, आप पुलपिट में बुला के परमेश्वर की निंदा कर रहे हो। देखिए, परमेश्वर व्यभिचार माफ करता है, ये बात सच है, लेकिन परमेश्वर ने क्या कहा था? फिर से ना करना उस व्यभिचारी स्त्री से। लेकिन ये तो हद ही पार कर दी। कभी गे से शादी कर लेती है ये, वो क्या नाम था उसका, दीपक कलाल, कभी मुस्लिम से शादी कर लेती है, कभी हिंदू से शादी कर लेती है। इतना बार तो शादी कर लिया इसने, जितने बार आप नहाते नहीं हो। और ऐसी स्त्री को आप पुलपिट में बुला के, पुलपिट के आगे आप रखते हो, परमेश्वर का निरादर कर रहे हो। और वैसे भी अगर आप bible सही से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि church जो है वो केवल विश्वासियों के लिए है, अन्य जातियों के लिए church नहीं है। ठीक है, church का काम है बाहर जाके अन्य जातियों को प्रचार करना। church बचाए गए saved people, church is for saved people, church बचाए गए लोगों के लिए है, उद्धार पाए हुए लोगों के लिए church. और अगर आप सही से bible पढ़ेंगे तो अगर आप इफिसियों 5:25 पढ़ेंगे तो हम देख सकते हैं कि यीशु मसीह ने church के लिए अपने आप को दे दिया, church के लिए, ओके। और अगर आप हिब्रू 10:25 पढ़ेंगे तो हम देख, देखते हैं यहाँ पर कि विश्वासियों को एकजुट होने से, यानी church होते रहना चाहिए और उन्हें इनकरेज करते रहो बोल के आपको वचन देखने को मिलेगा। तो church जो है ये केवल विश्वासियों के लिए, अन्य जातियों के लिए नहीं। और ये जितने भी Actors आए ना, ये सब अपने अपने अपना अपना उल्लू सीधा करने, यानी अपने अपने मतलब के लिए। जैसे sunil shetty आया, वो politics में घुस रहा है तो इसीलिए उसको चाहिए, उसको सपोर्ट चाहिए, वोट चाहिए, कोई यीशु के लिए नहीं आया है। और rakhi sawant भी आई है बस थोड़ा बहुत पब्लिसिटी करने के लिए। हाँ, पब्लिसिटी के लिए कितना पागल है वो।
और ये सारे के सारे Actors जो आए हैं कोई भी यीशु के लिए नहीं आया है, बस वहाँ पर prophet bajinder singh को थोड़ा बहुत सपोर्ट जैसा करने के लिए, अपने आप को प्रमोट करने के लिए आए हैं। इनके church में बहुत से लोग आते हैं और ये लोग कहाँ, ये बजिंदर सिंह खुद तो जाएगा नर्क में और बहुत से लोगों को नर्क लेके जाएगा। खाली यीशु यीशु बोलने से नहीं होगा, नहीं होता है। और हम देखते हैं bible में कि जब सदूकी और फरीसी यीशु मसीह से पूछते हैं कि राजा यानी सीजर को हमें टैक्स देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, तब यीशु मसीह कहते हैं एक सिक्का मुझे दो। तो सिक्का में किसका चित्र अंकित है? राजा का। तो जो राजा का है वो राजा का दो, जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर का दो। यहाँ पर यीशु मसीह ये कह रहे थे कि politics यानी राजा यानी politics और परमेश्वर को मिक्स कभी मत करो, तुम एक साथ कभी मिक्स नहीं करना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि कई पास्टर्स क्या करते हैं कि politics के लोगों को, हाँ, किसी मंत्री वंत्री को अपने church में बुलाते हैं, और ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। जो राजा का है राजा का, यानी जो मंत्री का है वो मंत्री को दो, मंत्री को नो नो नो, तो मंत्री को तुम क्या दोगे? मंत्री को दोगे वोट दोगे, वो तो तुम्हें देना ही पड़ेगा, चाहे तुम विश्वासी हो चाहे विश्वासी नहीं हो। तो मंत्री को वोट दो, तुम्हें टैक्स भी देना पड़ेगा, तुम्हें टैक्स भी देना पड़ेगा सरकार को, तो सरकार को टैक्स भी दो। और जो परमेश्वर का है अपना मन प्राण आत्मा शरीर सब परमेश्वर को दो। तो कभी भी church के अंदर politics नहीं होना चाहिए, politics को घुसने नहीं देना चाहिए bible के हिसाब से। जो राजा का है वो राजा को दो, जो प्रभु का है वो प्रभु को दो। और दूसरी बात, इन सब Actors लोगों को भी नहीं घुसाना चाहिए, ठीक है। तो खैर इतना ही कहते हुए आज का ये वीडियो इधर रखता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रभु यीशु मसीह आप सबको आशीष दे। तब तक के लिए जय मसीह की। मानसी जय मसीह बोलो, बोलो जय मसीह की। Okay bye bye. No bye bye, bye bye, no bye bye.